Good morning students. Today we will start our exercise 4C. In this exercise we multiply a number with 10, 20, 30 up to so on 90. So first question, find the product. The first part of question number 1 is 32 multiply by 20. So अब इसको सॉल्व करेंगे हम, ठीक है। तो 32 को हमने 20 से मल्टीप्लाई करना है। सो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे जब हम नंबर्स जैसे 10, 20, 30 जो नंबर्स होते हैं उनके साथ हम मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, ठीक है। ज़ीरो जो है उसको हम बाद में लगाते हैं और सिंपल जो नंबर्स हैं उसको हम मल्टीप्लाई करते हैं। जैसे यहाँ पर है 32 और ये है 2, तो साइड में हम पहले 32 को 2 से मल्टीप्लाई कर लेंगे, कितना आएगा ये, two two ज़ार फोर, टू थ्री ज़ार सिक्स, मीन्स थर्टी सिक्सटी फोर। तो बाद में यहाँ पर कितनी नंबर ऑफ ज़ीरोज़ हैं, 1, तो 1 को 1 0 को हम यहाँ पर साथ में लगा देंगे, तो कितना आंसर आ गया हमारा 640। सो नेक्स्ट पार्ट है 23 मल्टीप्लाई बाय 50। तो जैसे मैंने आपको बताया, हमने ज़ीरो जो है उसको बाद में लगाना है, हमने जो भी आंसर आता है हमारा मल्टीप्लाई करने के बाद। देखो मैंने यहाँ पर रेड लाइन से अंडरलाइन किया है, जैसे 23 को पहले हम 5 से मल्टीप्लाई करेंगे, ओके, साइड में। तो 23 को जब 5 से मल्टीप्लाई किया तो कितना आया, फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन, फाइव को आंसर में लिख लेंगे और 1 कैरी जो है वो टेंस प्लेस में ले जाएंगे। Now 5 multiply by 2, five to ज़ार टेन, टेन में 1 कैरी प्लस करेंगे आएगा 11, तो कितना आ गया ये 115। तो 115 लिख लिया हमने। Now see here number of zeros कितनी है यहाँ पर, 1, तो 1 0 हम साथ में जब लगा देंगे तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, 1150। Now part C, 82 multiply by 10। तो जैसे मैंने आपको बताया ज़ीरो जो है हम उसको बाद में लगा सकते हैं जब हम 10 20 30 से मल्टीप्लाई करते हैं। तो पहले हमने सिंपल नंबर को मल्टीप्लाई करना है, जैसे मैंने रेड लाइन से यहाँ पे मार्क किया है, तो 82 multiply by 1 is equals to 82 और साथ में ज़ीरो लगा दिया तो कितना आंसर आ गया, 820। Now question number second multiply और part D is 70 multiply by 20। तो यहाँ पर हमारे जो है नंबर्स हैं वो है 7 और 2, ज़ीरोज़ जो हैं यहाँ पे 2 ज़ीरोज़ हैं, 7 के साथ 1 0, 2 के साथ 1 0, ठीक है, इनको हम बाद में लगाएंगे। तो सेवन टू ज़ार फोर्टीन, तो नंबर ऑफ ज़ीरोज़ कितनी है यहाँ पर, 1 2, तो 2 ज़ीरोज़ हम आंसर में लगा देंगे तो आंसर कितना आ जाएगा, 1400।
Now part E two hundred eighty multiply by twenty. तो इसमें भी हमने सेम ऐसे ही करना है, ट्वेंटी एट को टू से मल्टीप्लाई कर लेना है पहले साइड में। कितना आएगा ये? Two eight are sixteen, sixteen को सिक्स को हम आंसर में लिख लेंगे और वन कैरी टेंस प्लेस पर ले जाएंगे। Two two are four plus one, fifty six आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। और बाद में नंबर ऑफ जीरोज़ है यहाँ पर वन टू, तो टू जीरोज़ को हम आंसर में साथ में लगा देंगे। तो कितना आंसर आ गया? Five thousand six hundred. Now part F, part F है one hundred fifty multiply by twenty. तो वन हंड्रेड फिफ्टी को हमने ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करना है यहाँ पे। तो पहले हम फिफ्टीन को टू से मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो फिफ्टीन टू ज़ार थर्टी और नंबर ऑफ जीरोज़ कितनी है? वन एंड टू, तो टू जीरोज़ को साथ में लगा देंगे। हमारा आंसर कितना आ गया? Three thousand. So dear student, जो थर्ड क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज में, जैसे मैंने आपको टेन ट्वेंटी थर्टी से मल्टीप्लाई सिखाई कि कैसे करते हैं, यहाँ पर है थ्री हंड्रेड से मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। जैसे टेन ट्वेंटी थर्टी से की वैसे ही hundred, two hundred, three hundred up to सौ और नाइन हंड्रेड तक हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का पार्ट ए है फोर मल्टीप्लाई बाय थ्री हंड्रेड। तो पहले हमने फोर को सिर्फ थ्री से मल्टीप्लाई करना है, जैसे मैंने ये रेड लाइन से अंडरलाइन किया है, फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व, तो कितना आंसर आ गया ये? ट्वेल्व हंड्रेड। इसी तरह से पार्ट बी है, सिक्स को हमने फाइव हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना है, तो हम सिक्स को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे पहले, सिक्स फाइव ज़ार थर्टी और नंबर ऑफ ज़ीरोज़ हैं टू, तो टू ज़ीरोज़ साथ में लगा देंगे, तो आंसर कितना आया? Three thousand. Now part C multiply seven by two hundred, same वैसे ही हमने नंबर्स को पहले मल्टीप्लाई कर लेना है, सेवन टू ज़ार फोर्टीन और टू ज़ीरोज़ हैं वो साथ में लगा देनी है, तो आंसर कितना आ गया? One thousand four hundred.